दोस्तों TRS हिंदी का highlights channel trs clips hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। ऑनेस्टली लेटली क्योंकि मैं थोड़ा ज़्यादा ओवरवर्कड हूँ, मेरी मोटिवेशन थोड़ी कम हो गई है। I am about to go on vacation recharge के लिए, पर मोटिवेशन बिल्कुल कम हो चुकी थी और अर्जुन के बारे में सुनते ही <laughs> मोटिवेशन वापस आ चुकी है, क्योंकि वो मेरे लाइफ के पहले इंस्पिरेशन है बी आर चोपड़ा की mahabharat की वजह से। उनकी मेंटालिटी देखकर मुझे ये समझा कि आप जो भी चाहे ना लाइफ में आप कर सकते हो, रोनाल्डो की तरह, विराट कोहली की तरह, अर्जुन की तरह। पर तब I think वो मैच्योरिटी नहीं थी मेरे दिमाग में कि मैं भगवत गीता का एक्चुअल मतलब समझ सकूं।
हम्म।
अब एज एन अडल्ट जब मैं इस कहानी के बारे में सोचता हूँ, अ, मुझे ये लगता है कि यार अर्जुन एक अल्टीमेट ह्यूमन माइंड थे, अगर वो असल में ऐसे थे जैसे कि हमें इतिहास में बताया जाता है। वो एक अल्टीमेट ह्यूमन माइंड थे जिन्हें लगा कि वो अल्टीमेट वॉरियर थे, पर कुरुक्षेत्र पर कृष्ण भगवान ने उन्हें दिखाया कि वो असल में कितने छोटे हैं और उनके सामने भगवान की ग्रेटनेस, अ, कितनी होती है, अ, शास्त्रों की ग्रेटनेस कितनी होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ह्यूमन कैपेबिलिटीज़ के भी लिमिट्स होते हैं और अगर आपको उन कैपेबिलिटीज़ को पार करना है, पहले तो आपको अर्जुन जितना फोकस चाहिए और उसके बाद, अ, स्पिरिचुअल इंटरेस्ट चाहिए लाइफ में। उसी पर्सपेक्टिव से मैं एक्चुअली आपको कृष्ण भगवान के बारे में पूछना चाहूंगा।
हम्म।
कृष्ण भगवान थे कौन? ये बहुत सिंपल सवाल भी है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड सवाल भी हो सकता है।
हम्म।
मैं बहुत ज्यादा ह्यूमन पर्सपेक्टिव से पूछ रहा हूँ कि अगर मान लो आपने और हमने एक टाइम मशीन ले ली अभी और हम 3100 बीसी के आसपास जाए, उससे पहले 3200 बीसी के आसपास जाए, कृष्ण भगवान को बाल कृष्ण रूप में अगर वो हमें दिखे तो आपको क्या लगता है वो कैसे होंगे?
हम्म।
या अडल्ट कृष्ण, अ, अगर हम उनसे मिले, अ, जो एक किंग थे कंस का वध करने के बाद, वो, वो थे कौन?
हम्म।
वो एक किंग थे, वो राज ऋषि थे, अ, क्या वो एक्चुअली एक ऋषि मुनि थे? कहा जाता है कि उन्हें खुद पता था कि वो विष्णु भगवान के रूप थे, पर वो भी आर्ग्यूबली कुछ लोग मानते कि ग्रे कैरेक्टर है। और फिर इस्कॉन जैसे, अ, योगा स्कूल्स हैं, अ, इस्कॉन जैसे फिलोसफीज हैं जहाँ कृष्णा को परब्रह्म भी माना जाता है, form of God the ultimate.
हम्म।
तो इस टॉपिक को लेकर मेरी समझ तो है, पर मैं उस समझ को और गहरा करना चाहूंगा। ami ganatra, बताइए।
वाह, कृष्ण पर, अम, क्या कहूँगी, कृष्ण पर, अ, कुछ कह सको, एक तो कह सकने का अवसर मिले वही बहुत बड़ी बात है। अ, कितना न्याय कर पाऊंगी कि नहीं, नहीं पता, पर मैं प्रयत्न अवश्य करूंगी।
म-, मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि अब अगर हम हिंदू समाज के बारे में सोचे, हिंदू धर्म के बारे में सोचे, तो कृष्णा भगवान के बिना हिंदू धर्म आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। पर कहा जाता है कि उनका जन्म भी उसी फेज में हुआ 3200 बीसी के आसपास, जो एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा रिसेंट है। मतलब उनके आने से पहले कृष्ण भगवान का कुछ मेंशन ही नहीं था शायद हिंदुइज्म में, मतलब वो थे ही नहीं। तो सिर्फ 5000 सालों से हमारा देश उनकी पूजा कर रहा है, ये भी एक अजीब थॉट है मेरे लिए।
हम्म।
बट बताइए।
तो कृष्ण जो है, सबसे पहले तो अर्जुन की मैं एक बात और ऐड करती हूँ जो आपने कहा उससे कि आप कहते हो कि अर्जुन से आप बहुत इंस्पिरेशन लेते हो, और वेरी राइटली सेड, एक तो वो फोकस स्किल होना चाहिए और दूसरा स्पिरिचुअल इंटरेस्ट। मैं उसमें एक चीज़ और ऐड करूँगी। युद्ध जब, जब युद्ध शुरू होने वाला था तब दोनों अर्जुन और दुर्योधन कृष्ण भगवान के, कृष्ण तब तो भगवान अभी हम कहते हैं, पर shri krishna के पास जाते हैं आ, उनसे सहयोग मांगने, ठीक है। तो सहयोग मांगने जब जाते हैं, क्योंकि युद्ध हो रहा है तो सब जैसे अलायंसेस के लिए जाते हैं ना, आज भी यूक्रेन है वो हमारे पास भी आएगा, चाइना के पास भी जाएगा, रशिया है वो और लोगों के पास जाएगा। तो वैसे युद्ध कौरव और पांडव सबके जितने भी वहाँ राजा थे सबसे सहयोग मांगने जा रहे थे। तो जब दोनों जाते हैं श्री कृष्णा के पास, तो क्योंकि अर्जुन छोटा था और सबसे पहले कृष्ण अर्जुन को देखते हैं, तो वो कहते हैं देखो आप दोनों ही मेरे पास आए हो तो आए, मुझे सपोर्ट तो दोनों को करना पड़ेगा, तो आप मुझे बताओ कि आपको क्या चाहिए। दो ऑप्शंस है, एक तरफ हूँ मैं निहत्ता, I will not fight the war, मैं युद्ध में भाग नहीं लूंगा, मैं युद्ध करूंगा नहीं, कोई भी वेपन नहीं उठाऊंगा, शस्त्र नहीं उठाऊंगा। और दूसरी ओर है मेरी नारायणी सेना, एक अक्षाहुणी, ठीक है, एक अक्षाहुणी नारायणी सेना, बहुत बड़ी मेरी सेना है, तो आपको चूज करना है कि क्या इसमें से आपको चाहिए। अब कोई भी नॉर्मल इंसान होता, सोचो यार एक अक्षाहुणी सेना इज़ अ ह्यूज थिंग, पर अब दुर्योधन को ऐसा है कि बाप रे अब ये अर्जुन क्या मांग लेगा, ठीक है। तो अर्जुन कहता है कि मुझे मेरे सामर्थ्य पर, पर मेरे बल पर मुझे पूरा विश्वास है, मुझे आपकी सेना नहीं चाहिए, मुझे केवल आप चाहिए, क्योंकि मुझे पता है कि आप जो हो ग्लोरी फॉलोज यू, यश आपको फॉलो करता है, और मैं चाहता हूँ कि मैं उससे मुझ पे मुझे भी यश मिले, कीर्ति मिले, वो उस एस्पेक्ट से कह रहा है, इसलिए आप मेरे साथ चलो। अच्छा, अब that one decision change the course of the outcome, right? क्योंकि कोई और होता और ऐसे युद्ध युद्ध भूमि पर अगर अर्जुन जैसा वॉरियर जो है वो टूट जाता तो उसको मोटिवेट करना कोई छोटी बात नहीं थी। एंड उसका जो प्रॉब्लम है कि भाई मेरे कुटुंबियों को मुझे मारना है, वो कोई ट्रिवियल प्रॉब्लम नहीं है, that was a real problem. कितने सारे लोग मर गए कुछ धर्म क्षेत्र में, राइट? pandavas के स्वयं के बच्चे भी मर गए, तो उनको जो जो प्रॉब्लम अर्जुन का है वो सही है, परंतु अर्जुन का अप्रोच क्या है कि इवन युद्ध भूमि पर पहले तो he chose the right mentor, he had the understanding कि भाई मेंटर सही से हो, बाकी कुछ हो ना हो, गाइडेंस मुझे सही से मिलना चाहिए, पहला वो। दूसरा, जब वो युद्ध भूमि पर है एंड वो कंप्लीटली कंफ्यूज है और भ्रमित है और उसे समझ नहीं आ रहा क्या करो, तो वो कहता है शिष्यस्ते हम शाधि माम त्वम प्रपन्न, मैं आपका शिष्य हूँ, मैं आपको सरेंडर करता हूँ, त्वम प्रपन्न, I surrender to you, आप मुझे बताइए सही मार्ग क्या है। अर्जुन जैसा योद्धा who was undefeated, आप सोचो हम थोड़ा भी कुछ अचीव करें तो हमारा अहंकार कितना बड़ा होता है, to say that I completely surrender to you, और वो लोग सेम उम्र के थे, आयु उनकी सेम थी, फिर भी कहना कि नहीं I trust कि आपकी जो समझ है, आपकी जो सोच है वो मुझसे ज़्यादा अच्छी है, ज़्यादा गूढ़ है, तो मैं आपको सरेंडर करता हूँ, आपका शिष्य हूँ, आप मुझे बताइए। That humility, that sense of surrender is also what is required जब आपको कुछ करना हो जीवन में, है ना। अगर अहंकार आ गया फिर तो खत्म।
हम्म।
तो अर्जुन की ये एक और बात है। पर अर्जुन किसे कहता है? Shri Krishna को। तो आपका प्रश्न है कि Shri Krishna कौन? वैसे देखा जाए तो वो सह उम्र के हैं, कजिन्स हैं, ठीक है। और उनकी जो कथा आती है, अच्छा इंटरेस्टिंगली जो मेन महाभारत है ना, उसमें कृष्ण का एंट्री जो है ना वो द्रौपदी के स्वयंवर में होता है, ऑलरेडी वो बड़े हो चुके हैं। जो ये सब उनके बचपन की बाल स्वरूप की जो कथा है वो हरिवंश पुराण में थोड़ी सी आती है, which is considered an annexure to Mahabharata, और भागवत पुराण में अधिक आती है, ठीक है, कि उनका बाल स्वरूप कैसे था। तो अगर हम कृष्ण को देखें तो जब से उनका जन्म हुआ था तब से उनके पीछे मृत्यु ही मंडरा रही है। जब वो मथुरा में, मथुरा से उनको गोकुल ले जाया गया, गोकुल में वो नंद जी यशोदा जी के घर बड़े हुए, पर वहाँ पर भी मृत्यु उनके पीछे घूम रही है कितनी बार, क्योंकि कंस को, कंस को है कि मेरे, मेरा जो भतीजा है वो मेरा भांजा जो है वही मुझे मारेगा, तो भांजा कौन है वो ढूंढने के लिए उस सबसे वो पार होते हैं। फिर वो कंस का वध करने जब 11 वर्ष के थे तब आते हैं मथुरा और कंस का वध होता है।
हम्म।
अच्छा, वो कभी राजा थे नहीं पर, ठीक है, he was never the king, फिर भी लोग उनको मानते थे। अच्छा, वो राजा क्यों नहीं थे? क्योंकि जो यादव जो कुल था उसके जो आई थिंक क्या उनका नाम उग्रसेन या शूरसेन, वन ऑफ द ये, वो ऑलरेडी राजा थे। जो उनके नाना भी थे, कंस के जो पिताजी थे, उनकी मम्मी मा, माता जी जो देवकी है उनके पिताजी थे, वो राजा थे ऑलरेडी, जिनको कंस ने कारागार में डाल दिया था।
हम्म। हम्म।
तो राजा तो वही रहे हमेशा से उनके, जब जब द्वारका भी जाते हैं तो राजा तो वही रहे, फिर भी क्यों?
अच्छा।
अच्छा, और वो थे भी छोटे ना, उनसे तो बड़े भाई भी थे बलराम, तो अगर राजा बनना भी होता तो वो बनते, इसलिए वो राजा कभी नहीं थे।
हम्म।
परंतु एक किंग मेकर कहो ना, वैसे वो अवश्य रहे, but not king maker in the sense कि अच्छा यादव के राजा बना लिया, ऐसे नहीं। He was somebody whose intellect, जिनकी बुद्धि पर उनका जो समाज भी था वो बहुत ही विश्वास करते थे।
ठीक है। अच्छा, अब उनकी बुद्धि भी, यू नो, हम एक, एक बात कहते हैं Vishnumati, and that Vishnumati for me characterises Krishna. Vishnumati क्या है पता है? आजकल हम लोग लीडरशिप की बहुत बात करते हैं, हम कहते हैं कि सिचुएशनल लीडरशिप, ठीक है, कि
हम्म। और यहाँ मैं मेंशन करना चाहूंगा कि आप एक आईआईएम अहमदाबाद के ग्रैड हो, अभी बताइए।
तो सिचुएशनल लीडरशिप क्या होता है कि We expect that a leader, you know, हम आप ग्रे की बात करते हो कि राइट रॉन्ग, मतलब देयर इज नो क्लैरिटी कि हर बार ऐसे ही करो या हर बार ऐसे ही करो।
हम्म।
If somebody is doing कभी ये कभी वो, तो वो समहाउ ग्रे में चला जाता है। परंतु what is the need of the situation? कोई परिस्थिति में ऐसा एक्ट करना आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? सस्टेनेंस ऑफ द सिस्टम, धर्म के लिए। किसी परिस्थिति में कोई और तरीके से आपको बिहेव करना पड़े, क्यों? For the sustenance of the system that you are a part of. So what is the eventual goal? Gita में कृष्ण कहते हैं क्यों उनका जन्म हुआ है? यदा यदा ही धर्मस्य, जब भी धर्म को ग्लानि होती है, जब धर्म नीचे जाता है, धर्म नीचे जाता है का मतलब क्या? हमने सस्टेनेंस की बात कही। जब ऐसी सिचुएशन आती है कि ऐसे लोग या ऐसी परिस्थिति हो जाती है जब समाज में मात्स्य न्याय हो जाए, मात्स्य न्याय मतलब बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाए, only because you are a bully, only because you have you know means, आप किसी को कुछ भी कहो, आपके पास पावर है तो आप अपना राज चलाओ। ट्रूथ डजेंट मैटर, सत्य डजेंट मैटर, अहिंसा डजेंट, और कुछ मैटर नहीं करता है, केवल आपके पास पावर है तो आप करो और आप जो बाकी लोग हैं उनको ऑप्रेस करते रहो, ऐसे तो सोसाइटी टूट जाएगी।
हम्म।
तो उससे निकलकर धर्म का स्थापना, जस्टिस का स्थापना करना है। तो वो कहते हैं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे, ऐसा वो कहते हैं कि धर्म संस्थापन के लिए अवतार का जन्म होता है, धर्म संस्थापन के लिए। इसलिए कोई भी कार्य जब आप करते हो, कोई भी डिसीजन आप कर लेते हो, तो वो किसके संगत होना चाहिए? धर्म संगत होना चाहिए, धर्म को सस्टेनेंस के लिए होना चाहिए, whatever system you are a part of.
Hmm.
Now that is not easy to understand कि what is really sustenance, because उसमें परिस्थिति ऐसी है कि ये भी चीज़ सही लगती है, वो भी चीज़ सही लगती है, धर्म संकट है, दोनों चीज़ें उतनी ही इंपॉर्टेंट है, तो आप कौन सी चीज़ को सिलेक्ट करो? कृष्ण जो उनकी विष्णुमती की जो हम बात करते हैं ना, that is that intellect which is very clear. उनको योगेश्वर कृष्ण कहा जाता है, वन हु हैज योगस्थ बुद्धि। योगस्थ बुद्धि मतलब क्या? योगस्थ पे हम कहते हैं कि समत्वम योग उच्यते, कि सुख दुख से कोई फर्क नहीं पड़ता, वेरी ऑब्जेक्टिव बुद्धि है ना, कि आप कोई भी जो निर्णय लेते हो वो भावनाओं में बह के या अटैचमेंट के कारण या अरे आपको ये अच्छा लगता है इसीलिए नहीं, इसीलिए लेते हो क्योंकि वो आवश्यक है, वही लेना चाहिए।
हम्म।
और वो विजन आप में है, दृष्टि आप में है कि आपके समाज के लिए ये अच्छा डिसीजन है, वो जिसमें हो वो योगस्थ स्टेट में कहा जाएगा। साधारण मनुष्य के लिए वो सिचुएशन में आना, वो स्टेट ऑफ बुद्धि which is complete objectivity, strong sense of intuition is not easy.
Hmm.
लोग प्रयत्न करते हैं फिर भी नहीं होता, मल्टीपल जन्म लग जाते हैं। कृष्ण हैड दैट योगस्थ बुद्धि, उनका इंट्यूशन इतना स्ट्रांग था कि कोई भी परिस्थिति में क्या करना चाहिए इनका उन्हें पता था। अच्छा, अब let's take an example of that, ठीक है। जब युद्ध हुआ, जब कंस को उन्होंने कंस का वध कर दिया और वो मथुरा में जाके रहने लगे। अच्छा, कंस की पत्नियां जो है वो जरासंध करके जो मगध का राजा है उसकी बेटियां या बहन ऐसे कुछ तो था, ठीक है। तो अब अपने जमाई को मार दिया तो वो कंटिन्यूसली, और मगध बहुत ही शक्तिशाली राज्य था मथुरा के कंपैरिजन में, Bihar area, that will be that area.
मॉडर्न डे मगध का है? Okay okay.
तो वो बार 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 चढ़ाई करते हैं, अटैक करते हैं मथुरा पर, ठीक है। हर बार कृष्ण जो है, कृष्ण और यादव जो वहां के हैं वो उनको हराते हैं हर बार। पर देखो, आप अगर उस परिस्थिति में हो कि आप पूरे टाइम युद्ध की परिस्थिति में हो तो will your society progress? No, right? You will be a war struck society की पूरे टाइम आप वॉर मोड में ही हो, उससे कभी आप प्रगति नहीं कर पाओगे।
हम्म।
उसके लिए शांति चाहिए।
हम्म।
और कृष्ण ने ये देखा कि जब तक वो वहां रहेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी दुश्मनी तो जरासंध की कृष्ण के साथ थी ना, उन्होंने इस कंस को मारा था। तो ही रियलाइज कि जब तक वो वहां पर रहेंगे तब तक ये चलते ही रहेगा, हमेशा वो वॉर स्ट्रक सिचुएशन में ही रहेंगे, although they had not allowed Jarasandh to defeat them.
हम्म।
तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा ठीक है मैं यहाँ से जाता हूँ और मैं कहीं और जाके अपना शहर बसाता हूँ अपने यादवों के साथ।
हम्म।
तो बहुत सारे यादव थे, उनके साथ गए और द्वारका उन्होंने बसाई, ठीक है, जो गुजरात साइड जाके। तो मथुरा से द्वारका एक दृष्टि से देखा जाए तो उन्होंने पलायन किया ऐसे कहते हैं, इसलिए उनको कहा जाता है रणछोड़ राय, कि रण छोड़, जिसने रण छोड़ दिया, कि वॉर से बचने के लिए लोग कहते हैं वो भाग गए, ठीक है।
हम्म।
अच्छा, अब एक क्षत्रिय के लिए जो वो अर्जुन को युद्ध भूमि पे कहते हैं कि अरे अगर तू भाग जाएगा ऐसे, बिकॉज अर्जुन इज लाइक नहीं नहीं मेरा तो परिवार कैसे करूं, मुझे तो जाना है, मैं लड़ाई नहीं कर पाऊंगा, है ना, न योत्से गोविंदम, ऐसे वो कहते हैं कि हे गोविंद न योत्से, मैं लड़ाई नहीं कर पाऊंगा। तब वो उसे एक बात वाइल कन्विंसिंग हिम सेज कि अरे तुम ऐसे भाग जाओगे तो लोग तुम्हारे बारे में क्या बताएंगे, तुम्हारी अपकीर्ति हो जाएगी वगैरह वगैरह। The same Krishna in that situation actually left और वो चले गए।
हम्म।
अब इन अ वे हाँ लोग बोलेंगे अरे भाग गया, परंतु उनके समाज की सस्टेनेंस के लिए क्या आवश्यक था उनका उस समय वहां से जाना, ये डिसीजन लेना कि इतिहास भी मुझे रणछोड़ राय नाम से जानेगा, didn't matter to him.
हम्म।
What matter to him was धर्म संस्थापन, इन द सेंस सस्टेनेंस, जो सही था उस समय करना।
और
जरासंघ को सीधा करना उन, उनके लिए उस समय इतना पॉसिबल शायद नहीं था।
कि उसे
और सस्टेनेंस एक्चुअली प्रोग्रेस से होता है, यानी कि एक्चुअली प्रोग्रेस पर फोकस है कि समाज को आगे कैसे लेके जाए।
एब्सोल्युटली how will समाज को आगे कैसे लेके जाए?
ओके।
अच्छा, समाज में न्याय भी कैसे स्थापित हो, है ना?
हम्म।
अगर बहुत ही वॉर वाला आपका वॉर स्ट्रक सोसाइटी हो आपका, तो क्या होगा, रिसोर्सेज की कमी होते जाएगी, बहुत ज़्यादा गुस्सा होगा, बहुत दुख होगा, आपके लोग मर रहे हैं, ये सब होगा, है ना? तो ऐसी परिस्थिति में समाज कहाँ प्रोग्रेस करेगा कोई भी दृष्टि से, है ना?
हम्म।
Spiritually, mentally, resource wise, wealth wise कैसे प्रोग्रेस करेगा वो?
हम्म।
ऐसा समाज का तो डाउनफॉल होना ही है, विनाश होना है। तो उससे अच्छा उस परिस्थिति में रहो, उससे अच्छा वहां से निकल जाओ।
हम्म।
तो मथुरा में जो रह गए उनको भी शांति, because Jarasandh basically wanted to drive away ही, उसका एनिमिटी जो था वो तो कृष्ण के साथ था, और वो चले गए द्वारका, उन्होंने बसाई।
हम्म।
ये समझ कि क्या सही क्या गलत, कॉन्टेक्स्ट स्पेसिफिक कृष्ण में है, इसलिए उनको योगस्थ कहा जाता है। अच्छा, यही बात, और क्योंकि उनमें ये बुद्धि है to bring in complete objectivity, Pandav उनसे सलाह मशवरा करते थे, केवल अर्जुन करते थे ऐसा नहीं है। जब युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ करने का करने जा रहे हैं, इंद्रप्रस्थ की स्थापना हो गई है और राजसूय यज्ञ करना है, तो राजसूय यज्ञ में क्या होता है कि भारतवर्ष के जितने भी राजा महाराजा हैं उन्होंने मानना चाहिए कि आप उन चक्रवर्ती हो, तो ही वो आपको टैक्स देने के लिए तैयार होंगे, है ना, एंड आप उनको प्रोटेक्शन दोगे।
हम्म।
पर अगर कोई भी राजा कहे कि नहीं नहीं आई डोंट एक्सेप्ट योर ये, तो वो राजसूय यज्ञ कर नहीं पाएंगे, वो चक्रवर्ती नहीं हो पाएंगे।
हम्म।
तो उन्होंने जब सोचा कि हाँ अब करना चाहिए मुझे राजसूय यज्ञ, तो सबने कहा नहीं नहीं यू आर पावरफुल, आपके भाई इतने पावरफुल है, आप तो सबको हरा दोगे, आप चिंता मत करो वगैरह वगैरह। वो कहता है ये सब तो ठीक है, पर मुझे एक अनबायस्ड ओपिनियन भी चाहिए। और अनबायस्ड ओपिनियन के लिए वो फिर कृष्ण के पास जाते हैं और कृष्ण कहते हैं कि आई अग्री कि आप में सामर्थ्य है और आप में कैपेबिलिटी भी है कि आप बनो, आप करो, चक्रवर्ती बनो और राजसूय यज्ञ करो, परंतु this is not easy because Magadh का जो जरासंध है वो तो आपको अपोज करेगा ही करेगा, plus he is so powerful and has been around for so long कि अगर वो आपके अगेंस्ट आ गया ना तो सारे बाकी राजा जो है उसके एलाइज हैं वो भी उसके साथ मिल जाएंगे, ठीक है।
हम्म।
और उसने बहुत सारे राजाओं को पकड़ के भी रखा है, बंदी बना के भी रखा है, तो सब उससे डरते भी बहुत है। इसलिए जब तक वो जीवित है तब तक आप राजसूय यज्ञ नहीं कर पाओगे, he will oppose you one. Second, उसको वॉर में हराना तो अत्यंत कठिन है because of this allies and all that that he has and his powerful army.
ये महाभारत युद्ध के बाद हुआ?
नहीं, ये पहले हुआ है।
Okay.
दिस इज जब जब वो उनका विवाह हो जाता है pandavas का द्रौपदी के साथ, वो लाक्षागृह इंसिडेंट जब होता है ना कि दुर्योधन, जब ये लोग उनको लाक्षागृह में जला देने की का प्रयत्न करते हैं।
ओके। हम्म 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 हम्म।
फिर they go into hiding, फिर द्रौपदी से विवाह होता है, फिर वापस आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो जब वापस आते हैं तो ये निर्णय लिया जाता है कि हस्तिनापुर को डिवाइड कर दो, क्योंकि ठीक है युधिष्ठिर युधिष्ठिर का क्लेम भी है और दुर्योधन का भी क्लेम है, तो उससे अच्छा डिवाइड कर दो आप, तो दोनों को मिल जाए। तो उस डिवीजन में जो इंद्रप्रस्थ है वो पहले खांडवप्रस्थ कहा जाता था, which was a barren land, वो युधिष्ठिर को दिया, बट pandavas ने अपनी अपने परिश्रम से उसको इंद्रप्रस्थ जैसा बहुत सुंदर और प्रॉस्परस बना दिया।
हम्म। जो आज शायद मॉडर्न डे दिल्ली है।
हाँ, correct, that is what is.
Okay,
तो मेरठ जो है, जहाँ पे मैंने कहा था कि बीबी लाल जी ने एक्सकेवेशंस किए थे, that is the Hastinapur, the तब का हस्तिनापुर, और उसके उधर दिल्ली, उसके ऊपर ही आता है ना, that was that used to be one, फिर वो डिवाइड हुआ और आज का present day Delhi is the Indraprastha.
okay. हम्म हम्म। ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं trs clips hindi पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।